हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका bitcoin duniya में। मैं संजय वर्मा। दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है, जो काम हम अकेले नहीं कर पाते हैं, अगर कई लोग मिल के वो काम करते हैं तो वो काम संभव हो पाता है। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा हमारे crypto community की क्या पावर है और उस पावर की वजह से संभव क्या हुआ है। और साथ में दोस्तों wazirx exchange की वजह से इन फ्यूचर अगर हमको किसी भी cryptocurrency पे प्रॉफिट होता है और हम उसके ऊपर tax पेमेंट करने जा रहे हैं तो किस प्रकार से आने वाले समय हम लोग को लॉस हो सकता है, उसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। हुआ क्या दोस्तों, 20 जनवरी को wazirx की तरफ से एक ट्वीट आता है, इसमें बताया जाता है ये 2 फरवरी को शाम को 5 बजे 17 cryptocurrency डिलिस्ट करने वाले हैं। इस ट्वीट को मैंने भी देखा था, मैंने इसको ईजी लिया था कि नॉर्मली जिस तरह से अदर एक्सचेंज डिलिस्ट करते हैं अपने cryptocurrency कॉइन्स को अपने एक्सचेंजों से, उसी प्रकार से जो है ये भी डिलिस्ट कर रहे हैं। लेकिन क्या हुआ, यहाँ पे मेरे पास हमारे crypto जो कमेटी है उनका मैसेज आना स्टार्ट हो गया, सर इस टॉपिक को एक बार जरूर देखिए क्योंकि ये जो 17 cryptocurrency हैं इसमें हमारे भी cryptocurrency होल्ड किए हुए हैं और हम उनको विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं। जब मैं इसको आके चेक किया तो मैंने देखा दोस्तों कि इन 17 cryptocurrency में जो 6 cryptocurrency थे उनको जब हम विड्रॉ करने जा रहे थे तो वहां पे दिखा रहा था कि विड्रॉ अभी सस्पेंड किया गया है। बाकी जो 11 cryptocurrency थे वो वहां पे बता रहा था कि ये Rapid Listing के तहत लिस्ट किए गए हैं, आप इनको विड्रॉ या डिपॉजिट नहीं कर सकते। Rapid Listing होता क्या अगर आपको जानकारी नहीं है, आप 2 दिन पहले एक वीडियो जाके देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है। फिर भी अगर आपको खुद से जाके यहाँ पे रीड करना है तो आप इनका आर्टिकल रीड कर सकते हैं। 14 जून 2019 को यहाँ पे इनका आर्टिकल आया था, Rapid Listing होता क्या है, यहाँ पे साफ साफ शब्दों में बताया गया है। जो Rapid Listing के तहत जो भी cryptocurrency यहाँ पे लिस्ट होते हैं उनको ना आप विड्रॉ कर सकते हैं ना डिपॉजिट कर सकते हैं, ओनली आप यहाँ पे बाई सेल कर सकते हैं, मतलब ट्रेड कर सकते हैं और यहाँ पे आप होल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे यूजर्स का कहना कहीं ना कहीं सही था कि अगर हम यहाँ पे कोई cryptocurrency बाई करके रखे हुए हैं, हम उसको जो है विड्रॉ नहीं कर सकते हैं तो हमको वो सेल करना पड़ेगा। यहाँ पे इन्होंने Rapid Listing के तहत बताया भी है कि आपको अगर यहाँ से विड्रॉ करना है तो आप सिंपली उसको यूएसडीटी या बीटीसी में कन्वर्ट करिए और वहाँ पे विड्रॉ कर लीजिए। तो कहीं ना कहीं देखा जाए हम इसको लॉस में सेल कर रहे हैं। तो इस वजह से मैंने सोचा कि इसके ऊपर आवाज़ उठाना जरूरी है और इस वजह से मैंने जो है इसके ऊपर एक ट्वीट भी किया कि आखिर अगर आप यहाँ पे delisting कर रहे हैं cryptocurrency का तो कम से कम विड्रॉ करने का तो ऑप्शन रखिए कि जो यूजर्स हैं अगर कोई cryptocurrency बाई करके रखें वो उसको होल्ड करना चाह रहे हैं तो किसी अदर एक्सचेंज पे होल्ड कर लें। और मैंने ये भी क्वेश्चन किया कि यहाँ पे आपने साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आपको Rapid Listing के तहत जो भी cryptocurrency यहाँ पे लिस्ट होती है अगर आप उसमें ट्रेड करना चाह रहे हैं तो आप वहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और होल्ड कर सकते हैं इन cryptocurrency को। तो यहाँ जो यूजर्स हैं वो यहाँ पे ट्रेड नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो अभी लॉस में, वो यहाँ पे होल्ड करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे आपने साफ साफ लिखा हुआ है कि आप इन cryptocurrency को ट्रेड या होल्ड कर सकते हैं, तो कम से कम होल्ड करने का तो ऑप्शन दीजिए। यहाँ पे यहाँ पे आप डिलिस्ट करते रहे तो वो अपने cryptocurrency को लॉस में सेल करेंगे। इसी टॉपिक पे मैंने जो है ये वीडियो भी बना दिया कि यहाँ पे जो है ये बातें हमारी जो crypto community है और जो wazirx है उसके पास पहुंचना चाहिए, जिसके ऊपर जल्द से जल्द एक एक्शन लिया जाए, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स जो हैं यहाँ पे लॉस में अपने cryptocurrency को सेल करेंगे, या तो जो है उनका cryptocurrency यहाँ पे फंसा रह जाएगा। अब इनके ट्वीट के ऊपर बस मैं ही मैसेज नहीं किया हूँ, यहाँ पे जो हमारी crypto community है, अदर जो यूट्यूबर्स हैं, उन्होंने भी यहाँ पे ट्वीट किया है, जवाब मांगा है और कहीं ना कहीं ये बातें wazirx के पास पहुंच गई। wazirx ने एक फरवरी को यहाँ पे ट्वीट किया है, इन्होंने यहाँ पे बताया है based on the feedback received from the community we have decided not to delist the following. इन ग्यारह cryptocurrency को ये डिलिस्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि कम्युनिटी का वहाँ पे फीडबैक गया, ठीक है। और यहाँ पे ये ये जो छह cryptocurrency है इनको डिलिस्ट ये कर रहे हैं। हालांकि ये जो छह cryptocurrency है इनको अगर आप अभी भी विड्रॉ करने जाएंगे तो ये विड्रॉ नहीं हो पा रहे हैं, अभी भी इनका विड्रॉ सस्पेंड ही दिखा रहा है। मतलब ये है कि यहाँ पे जो अभी cryptocurrency ये छः है इसमें जो लोग इन cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करके रखे हैं वो अभी भी यहाँ पे फंसे हुए। बाकी ये जो ग्यारह cryptocurrency है दोस्तों जिनको ये डिलिस्ट नहीं कर रहे हैं, ये वही cryptocurrency है जिनको Rapid Listing के तहत लिस्ट किया गया। और जो हमारा क्वेश्चन था कि अगर यहाँ पे Rapid Listing के तहत आपने यहाँ पे लिस्ट किया तो यहाँ पे आपने जो ऑप्शन दिया है ट्रेड या तो होल्ड, तो कम से कम जो कम्युनिटी है हमारी, जो यहाँ पे यूजर्स है उनको होल्ड करने का तो ऑप्शन दिया जाए। तो यहाँ पे ये इनको डिलिस्ट नहीं कर रहा, तो ये अच्छी न्यूज़ है कि इन ग्यारह cryptocurrency में जिन लोगों ने भी बाई करके रखा हुआ है यहाँ पे आप इनको होल्ड करके रख सकते हैं। तो इसको कहते हैं दोस्तों कम्युनिटी का पावर। अगर हम लोग की कम्युनिटी यहाँ पे क्वेश्चन नहीं की होती wazirx से, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो सत्रह cryptocurrency थे वो सारे डिलिस्ट होने थे और यहाँ पे यूजर्स को अच्छे खासे लेवल पे लॉस भी होना था। अब जैसा कि मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में बताया कि wazirx की वजह से आने वाले समय में हम लोग को cryptocurrency में अगर प्रॉफिट होता है तो हम जब उस पर tax पेमेंट करेंगे तो उस पर हम लोग को अच्छे खासे लेवल पे लॉस हो सकता है। वो किस प्रकार से हो सकता है वो मैं आप लोग को यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँगा। जैसे कि wazirx exchange पे हमने एक्सवीजी कॉइन को बाई करके रखा हुआ है, ठीक है। अब एक्सवीजी कॉइन को एक रुपये के रेट से सौ एक्सवीजी कॉइन बाई करके रखा है, जिसपे हम लोग को सौ रुपया लगा, ठीक। उसके बाद हम लोग क्या किए हैं, यहाँ पे wazirx का जो कहना है कि अभी अगर आपको विड्रॉ करना है तो हम विड्रॉ नहीं ऑप्शन देंगे, आप एक काम करिए अपने cryptocurrency को यूएसडीटी या आईएनआर या जो है बीटीसी में कन्वर्ट कर लीजिए और उसके बाद जो है आप अपने cryptocurrency को आ, मतलब यूएसडीटी को दूसरे एक्सचेंज पे सेंड कर लीजिए और वहाँ पे जाके अगर हम लोग को मान लेते हैं वो cryptocurrency होल्ड करना है तो हम दूसरे एक्सचेंज पे जाके उसको बाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे wazirx के अकॉर्डिंग हम अपने cryptocurrency को आ, जो अभी रेट चल रहा है एक्सवीजी का पॉइंट टू जीरो मतलब बीस पैसे के करीब अभी एक्सवीजी का रेट चल रहा है और सौ जो कॉइन है हम उसको अगर सेल करते हैं हम लोग को मिलता है बीस रुपये। प्रेजेंट टाइम में हम लोग लॉस कितना गए, हम लोग अस्सी रुपये के लॉस में अपने cryptocurrency को सेल कर दिए। तो यहाँ पे लॉस हुआ तो हम लोग अभी tax नहीं पे करेंगे, ठीक है। इस साल हम लोग को tax नहीं पे करना पड़ेगा क्योंकि हम लोग लॉस में हैं। अब जो wazirx कहता है उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो हम लोग अगर सौ एक्सवीजी बाई करके रखे हुए थे, हमने उसको कन्वर्ट कर लिया यूएसडीटी या आईएनआर में, यहाँ पे हम लोग के पास बचा बीस रुपया, ठीक। अब इस बीस रुपये को हम जो है दूसरे एक्सचेंज पे सेंड कर लेते हैं। अब दूसरे एक्सचेंज पे सेंड करेंगे, हमको एक्सवीजी कॉइन होल्ड करना है तो हम फिर से जाके एक्सवीजी कॉइन बाई करेंगे। तो हम एक्सवीजी कॉइन जो है पॉइंट टू के रेट से बीस रुपये का बाई करने जाएंगे तो फिर से हमारे पास XVG हो गया सौ, जो हमने यहाँ पे wazirx पे होल्ड करके रखा था वही हम लोग के पास जो है सौ XVG कॉइन यहाँ पे हो गया, ठीक। ये हो गया, हमने इसको अब होल्ड कर लिया अदर एक्सचेंज पे ले आके। अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे हमारी नज़र में हमने XVG को यहाँ पे जो XVG में रखा हुआ था सौ, अभी हमारे पास XVG सौ हो गया, ठीक। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि हमारी जो ओल्ड बाइंग प्राइस थी वो एक रुपये थी और अभी जो बाइंग प्राइस है वो पॉइंट टू जीरो मतलब कि बीस पैसे के करीब है, ठीक है। तो हम अगर सोचते हैं कि एक रुपये तक कम से कम हम होल्ड ही करेंगे, एक रुपये तक जब आ, हमारा XVG का प्राइस चला जाएगा जो कि हमारा पुराना बाइंग प्राइस था, तो वहाँ पे हम लोग अपने cryptocurrency को सेल करेंगे। तो यहाँ से ध्यान दीजिएगा कि अगर जो है यहाँ से फाइव एक्स हो जाता है XVG का कॉइन एक रुपये पहुंच जाता है, तो हम लोग का जो बीस रुपये अभी प्रेजेंट टाइम में था वो हो जाएगा एक सौ रुपया, ठीक है। अब एक सौ रुपया यहाँ पे अगर अगर हम लोग wazirx exchange पे होल्ड किए होते हैं, एक सौ रुपया जाता तो हमारा ये बाइंग प्राइस था, ठीक। अब इस एक सौ रुपये से मतलब एक रुपये से ऊपर अगर XVG का प्राइस जाता तब हम लोग को जो है उसके ऊपर tax पेमेंट करना पड़ता। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो XVG को हमने बीस बीस पैसे का बाय किया था और हम इसको एक रुपये जाने पे सेल कर रहे हैं, तो हमारे पास जो प्रॉफिट होगा, मतलब बीस रुपये का बाय किए थे, अभी हम लोग एक रुपये पे सेल करेंगे तो हमारे पास सौ रुपये मिल गया, ठीक है। अब इस सौ रुपये को अगर आप ध्यान देंगे तो बीस रुपये का बाय करके सौ रुपये पे हम सेल कर रहे हैं तो हमको प्रॉफिट होगा अस्सी रुपया। अब यहाँ पे हम लोग को इस अस्सी रुपये पे जो प्रॉफिट हुआ इस पे हम लोग को थर्टी परसेंट tax पेमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि प्रॉफिट पे हम लोग को थर्टी परसेंट tax पेमेंट करना है एज पर रूल। तो यहाँ पे हम लोग को tax पेमेंट करने का पड़ेगा चौबीस रुपये। अब अस्सी रुपये में हम लोगों ने चौबीस रुपये माइनस कर दिया, बचा छप्पन रुपये, और छप्पन रुपये में हमारा जो मूलधन था वो बीस रुपये, तो टोटल अभी हमारे हाथ में बचा सेवेंटी सिक्स रुपये, जबकि हमारा जो cryptocurrency है वो फाइव एक्स हुआ है यहाँ से, ठीक है। लेकिन फिर भी हमारे पास जो है हमारा मूलधन भी यहाँ पे नहीं बचा हुआ है, सेवेंटी सिक्स रुपये हमारे हाथ में है। यहाँ पे भी हम लगभग चौबीस रुपये लॉस में है। इतने दिन वेट किया वो अलग से। अगर हम लोग XVG कॉइन को wazirx exchange पे होल्ड करते हैं और यहाँ पे wazirx exchange पे इसका प्राइस एक रुपये अगर चला जाता तो हमारे पास सौ रुपये होता, तो कम से कम ऐसा तो होता कि हमने जितने पे बाई किया उतने पे हम इसको सेल कर देंगे, तो हमको एक भी रुपया tax नहीं पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे किसी और एक्सचेंज पे सेंड करके हम जो है वही cryptocurrency बाई करते हैं तो जो बाइंग प्राइस है जितना भी ऊपर जाएगा उतना हमको जो है tax पेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग को सेवेंटी सिक्स रुपया बचेगा। तो ये एग्जाम्पल के तौर पे मैंने XVG के बारे में बताया है। इसके अलावा जो भी cryptocurrency है, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि अगर हम विड्रॉ नहीं कर पा रहे तो हम वही कर लेते हैं, यूएसडीटी में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद जो है हम उसको सेल करके दूसरे एक्सचेंज पे जाके बाई कर लेते हैं। भाई अगर आप दूसरे एक्सचेंज पे जाके बाई करेंगे तो आपके बाइंग प्राइस को देखा जाएगा, आपने कितने पे बाई किया है और कितने पे उसको सेल कर रहे हैं, तो उस पर आपको tax देना पड़ेगा। और गवर्नमेंट का यही कहना है कि आपकी लॉस की कोई जिम्मेदारी नहीं है, बीस परसेंट लॉस हुआ, बीस परसेंट आपको प्रॉफिट हुआ, तो हम जो है यहाँ पे एक भी परसेंट tax पेमेंट नहीं करेंगे। लेकिन दोस्तों लॉस हुआ वो आपका गया, अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है किसी cryptocurrency पे 20 परसेंट तो उस पर आपको tax पेमेंट करना पड़ेगा जो भी आपको प्रॉफिट हुआ है। तो दोस्तों उम्मीद है कि मैं जो समझाना चाह रहा हूँ आप लोग को वो आप लोग समझ गए होंगे। फिर भी अगर आप लोग नहीं समझ पाए हैं तो आप कमेंट करेंगे, मैं फिर से एक बार जो इस टॉपिक को डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा, जिससे आप लोग इस चीज़ों के बारे में जानकारी आप लोग को हो। बाकी दोस्तों वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताएगा। चैनल पर नया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप कमेंट करके बता सकते हैं। और हमारे जो Telegram और Twitter अकाउंट है इन दोनों को फॉलो करके रखिए। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, फॉलो जो है आप नीचे जो डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है वहीं से ज्वाइन करिएगा। किसी भी प्लेटफॉर्म पे आप जैसे Telegram पे जाके आप ये सर्च मत करिएगा कि Bitcoin Duniya, ठीक है, Bitcoin Duniya नाम से हो सकता है कि बहुत सारे स्कैमर जो है सेम नाम से चैनल बना के रखे हो और आप लोग उस चैनल को जाके ज्वाइन कर लें। तो आप लोग एक बार रीचेक भी कर लीजिए, नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसी से जाके ज्वाइन करिएगा। इस वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।